नमस्कार विद्यार्थियों, मैं अविनाश शुक्ला, आप कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों को मैं संस्कृत पढ़ाने जा रहा हूँ। संस्कृत एक ऐसी भाषा है जो इस संसार की सभी भाषाओं की जननी है। देखिए विद्यार्थियों, संस्कृत जो शब्द है, संस्कृत, इसका उच्चारण संस्कृत है, संस्कृत नहीं है। सम प्लस क्री प्लस कत प्रत्यय, यानी सम उपसर्ग क्री धातु कत प्रत्यय से मिलकर के संस्कृत शब्द बना है। और आपकी जो दसवीं बोर्ड परीक्षा जो है, उस बोर्ड परीक्षा में आपका एनसीईआरटी पैटर्न यानी कि आरबीएसई के अंतर्गत एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित जो आपका सिलेबस है, ठीक है, तो वो आपका जो व्याकरण से संबंधित सिलेबस है, संधि है, समास है, कारक, प्रत्यय, वाच्य, समय लेखन, संख्यावाची शब्द, वार्तालाप, पत्र और अनुचित पूर्ति इत्यादि, ये आपके संबंधित व्याकरण संबंधित प्रकरण है। और फर्स्ट की बात करें तो संस्कृत प्रथम भाग यानी कि सेमुसी आपकी पुस्तक का नाम है और सेमुसी प्रथम भाग का आपको एक रजिस्टर अलग डालना है और व्याकरण का आपको रजिस्टर एक अलग डालना है। फिर इसमें आपको जैसे ही जो भी काम आपको करवाया जाएगा वो आपको रजिस्टर में करना है। तो आपको सबसे पहले मैं व्याकरण भाग आपके लिए लेके आया हूँ, जो पाणिनि ने यानी कि संस्कृत व्याकरण के रचयिता पाणिनि है और उससे संबंधित मैं आपके लिए टॉपिक लाया हूँ संधि। और संधि से संबंधित यानी कि संधि आपकी जो सिलेबस में सबसे पहले है क्या है, हल संधि यानी कि व्यंजन संधि। व्यंजन संधि आपको मैं पढ़ाने जा रहा हूँ। अब हम आपको व्यंजन संधि पढ़ाएंगे यानी हल संधि। आरबीएसई के अंतर्गत यानी एनसीईआरटी सिलेबस पर आधारित आपके व्यंजन संधि। और आपके वैसे संधि आप नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, संधि की परिभाषा आप जानते हैं, मैं आपको जनरली बता देता हूँ। दो वर्णों के परस्पर मिलने से जो नया परिवर्तन होता है या नया शब्द बनता है उसे हम संधि कहते हैं। द्वयो वर्णयो परस्परम मेलनम इति संधि कथ्यते, ठीक है। फिर संधि के भेद यानी कि संधि के यानी कि तीन भेद, अच संधि, हल संधि और व्यंजन संधि। अच यानी स्वर, व्यंजन यानी कि हल यानी व्यंजन, हल को क्या कहते हैं, व्यंजन और विसर्ग संधि। तो हम सबसे पहले विसर्ग यानी व्यंजन संधि पढ़ेंगे, विसर्ग और स्वर बाद में पढ़ेंगे। व्यंजन संधि में क्या है, देखिए यहाँ पर बात करें तो हल यानी व्यंजन संधि, व्यंजन संधि की परिभाषा दे रखी है। और पहला प्रकार है सचोत्तम संधि, दूसरा षटोत्तम है, तीसरा जसोत्तम है, चौथा परस्वर्ण है, अनुस्वार, ये आपके भेद हैं। किसके हैं, व्यंजन संधि के भेद हैं, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है बराबर, ठीक है। चलते रहिए, समझते रहिए बराबर। आप साथ साथ नोट भी कर सकते हैं, जैसे मैं समझा दूंगा आप साथ साथ नोट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको मैंने रजिस्टर के बारे में बता दिया है और अब आपको ऑनलाइन स्टडी करनी है, ठीक है। जूम लाइव क्लास में सभी विद्यार्थियों को प्रेजेंट होना है और लाइव क्लास अटेंड करनी है, ठीक है। और किसी को भी डाउट हो तो मुझसे आप बार बार पूछें, ठीक है। Saint Austins School यानी कि जो हमारा स्कूल है, ये इसके अंतर्गत जो ऑनलाइन क्लासें चल रही हैं, प्लीज़ सभी आप बराबर सभी विद्यार्थी प्रेजेंट रहें और अटेंड रहें और पढ़ाई करें मन से, लगन से, ठीक है। घर बैठ करके, घर से बाहर नहीं निकलें, ठीक है। और ध्यान रखें ऑनलाइन जूम में आपकी संस्कृत व्याकरण चलेगी, फिर उसके बाद में पढ़ाएंगे संस्कृत फर्स्ट भाग यानी सेमुसी आपकी पुस्तक का नाम है। और आप पुस्तक ले लें, खरीद लें और नोटबुक खरीद लें और बहुत प्रसन्न मन से पढ़िएगा, है ना। आलस्य ही मनुष्याणाम शरीरस्थो महान रिपु नास्त्युध्यम संबंधु कृत्वा यम नावसिद्धति, यानी कि आलस्य जो है मनुष्य का महान शत्रु होता है, ठीक है। और परिश्रम के समान कोई भाई नहीं होता और जिसे करके कोई मनुष्य कभी दुखी नहीं होता है। इसलिए आलस्य नहीं करें, प्रसन्नचित होकर के पढ़ें और खुशी से पढ़ें। संस्कृत एक बहुत ही अच्छा विषय है, पवित्र विषय है। इसके श्लोक पढ़ने से मन बहुत ही पवित्र और प्रसन्न रहता है। आइए देखते हैं कि हल संधि क्या है और हल संधि के बारे में परिभाषा क्या है। परिभाषा जो है आपकी विद्यार्थियों, परिभाषा आपकी है यदा व्यंजनात् परे व्यंजनम अथवा स्वर आयाति तदा हल संधि भवति, यानी कि व्यंजन का व्यंजन यानी कि या स्वर से मेल होने पर जो परिवर्तन विकार उत्पन्न होता है उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं, ठीक है। तो देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर परिभाषा है कि आपके उदाहरण बोर्ड में केवल उदाहरण पूछे जाते हैं, संधि विच्छेद करो, संधि का नाम लिखो, ठीक है। मैं आपको परिभाषा जनरली समझा रहा हूं, लेकिन परिभाषा आपके बोर्ड में आती नहीं है, पूछी नहीं जाती है, केवल उदाहरण आते हैं, संधि विच्छेद करो, संधि का नाम लिखो, ठीक है। तो आप अधिकांशतः प्रत्येक संधि के सूत्र और नियम समझें और उदाहरण तैयार करें आप, ठीक है। तो देखिए, व्यंजन के बाद में स्वर या व्यंजन हो तो जो परिवर्तन या विकार होता है उसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। पहला आपका जो भेद है श्चुत्व संधि। क्या है? श्चुत्व संधि। श्चुत्व संधि का सूत्र है स्तो सुचुना सुचु। क्या है? श्चुत्व संधि का सूत्र है स्तो सुचुना सुचु। अर्थ क्या है? स या त वर्ग। अर्थ क्या है इसका? ये सूत्र का मतलब क्या हुआ? स या त वर्ग, त थ द ध न, यानी कि त वर्ग है ये। त वर्ग में त थ द ध न। देखिए विद्यार्थियों, एक विशेष बात मैं आपको बताने जा रहा हूं। इसमें आप क्या करेंगे कि व्यंजन संधि पढ़ने से पहले आप व्यंजन तैयार कर लीजिए, स्वर संधि पढ़ने से पहले स्वर तैयार कर लीजिए। आपको बेसिक ज्ञान होना चाहिए। आप पढ़ चुके हैं विसर्ग का चिन्ह कैसा होता है, हलंत का चिन्ह कैसा होता है, तो आप विसर्ग और हलंत, ठीक है, कोई भी शब्द अगर लिख रहे हैं, जैसे म लिखा हलंत लगाना है तो इतना सा हलंत करें, और विसर्ग जो लिख रहे हैं तो विसर्ग इस तरह से बनाएं आप, जैसे राम लिखा तो राम, ठीक है ना, इस तरह से आप विसर्ग लगाएं। तो विसर्ग हलंत का ध्यान रखें। व्यंजन और स्वर याद होने चाहिए। व्यंजन आपको खड़े तैयार करने हैं और आड़े भी तैयार कर सकते हैं। क ख ग घ ङ या क च ट त प फर्स्ट वर्ग, ठीक है, ख, छ, ठ, ध, ब सेकंड वर्ग, ग, ज, ड, ध, ब थर्ड वर्ग, इस तरह से आप व्यंजन तैयार कर सकते हैं। अगर आपको व्यंजन रेडी होंगे तब आप व्यंजन संधि कर पाएंगे। ठीक है, तो सचोत्तम संधि में देखिए त वर्ग, त वर्ग में कौन कौन से आते हैं? पहला है त, दूसरा है थ, तीसरा है द, चौथा है ध, पांचवा है न। का स या च, यानी कि स त, यानी स को स में बदलेंगे, त को च में बदलेंगे, च वर्ग में च, छ, ज, झ यहाँ आते हैं के साथ योग होने पर स को स तथा त को च वर्ग में परिवर्तन हो जाता है। अब देखिए लघु रूप मैंने आपको बताया, स को स में बदला, ठीक है, त को च में बदलेंगे, थ को छ में, द को ज में, ध को झ में, न को य में, और ये अगर आए तो इनको इसमें बदल सकते हैं। प्लस के बाद में क्या होगा, स च छ ज झ य, ये आपके प्लस के बाद में होंगे। ठीक है, आपको समझ आ गया ये इस तरह से। नेक्स्ट आगे देखते हैं। देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर उदाहरणम हरिश सेते उदाहरण दे रखा है। क्या दे रखा है? हरिश सेते। क्या दिया हुआ है विद्यार्थियों? हरिश सेते। तो हरिश सेते में क्या होगा, यहाँ पर ये जो स है, इस स की जगह, इस स की जगह क्या हो जाएगा, ये स पीछे श आ रहा है शंकर वाला, तो श आधा हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा हरिश शेते, हरिश शेते। ठीक है, ये इस तरह से आपका प्लस के बाद में श होने पर प्लस से पहले स सड़क वाला है तो स की जगह कौन सा, श शंकर वाला हुआ, तो हरिश शेते बना। समझ गई बात आपको? ठीक है, तो ये यहाँ पर जो है सचोत्तम संधि, ये किसमें, सत्वम संधि से संबंधित। देखिए सत्वम में भी, इसमें सत्वम संधि में क्या होता है, हरि ही प्लस सेते, सत्वम में इस तरह से होता है, तो यहाँ पर विसर्ग की जगह श हम करते हैं तो हरिश सेते बनता है, और ये सचोत्तम संधि में इस तरह से स आता है तो हरिश सेते हुआ। फिर सत प्लस चित, तो त आ रहा है विद्यार्थियों, त की जगह हम क्या करेंगे, च बनाएंगे। क्या बनाएंगे, च, क्योंकि सूत्र हमारा क्या कहता है, देखो अभी मैंने बताया, त आए तो च में करना है, स है तो श में करना है, थ है तो छ में, द है तो ज में बदलना है, ध को झ में बदलना है, इस तरह से आपको बदलना है। ठीक है, तो देखते हैं आगे बढ़ते हैं कि ये यहाँ पर त आ रहा है तो क्या हो जाएगा, च आधा बनाइए त की जगह, क्योंकि ये आधा है तो इसकी जगह च आधा हो जाएगा, और चित लिखेंगे, क्या बना, सच्चित। क्या बना विद्यार्थियों, सच्चित, इसे सच्चित कहेंगे। अगला उदाहरण है सार्गिन, ये क्या है, सार्गिन प्लस जय। ठीक है, अब यहां पर ना आ रहा है, क्या आ रहा है विद्यार्थियों, ना आ रहा है। इस न की जगह हम वापस पहले जहां सूत्र है देखते हैं कि यहाँ न आ रहा, न की जगह क्या है विद्यार्थियों, य, तो हम वहां पर क्या करेंगे विद्यार्थियों, इस न की जगह क्या करेंगे, य करेंगे। तो देखो हमारा उदाहरण क्या बनेगा, सार्गिन, अब न की जगह यह हो गया जय। देखिए यहां पर जो हमारा पद शब्द बना है वो क्या बना, जय। देखिए शार्गिन जय। अब ये जो है यहाँ पर ये र बनाया इस तरह से और ये अंगा है तो इस तरह से बनाया और हमारा शब्द बना जय, सार्गिन जय, इस तरह से हमारा शब्द बनेगा। फिर यहाँ बात करते हैं कि सार्गिन जय। अब यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं, रामस प्लस च शब्द आ रहा है तो यहाँ पर स की जगह शंकर वाला स होगा। कौन सा स होगा? स शंकर वाला। देखिए रामस प्लस च तो हमारा बनेगा रामश्च, क्योंकि हमारा स सड़क आए तो शंकर वाले शिव में बदलना है और स शिव वाला है तो सड़क में बदलना है। फिर इस तरह से अगला उदाहरण उद प्लस जय, उद प्लस ज्वल। तो यहाँ पर विद्यार्थी देखिए यहाँ पर द आ रहा है तो अपना सूत्र क्या है, यहाँ पर पहले आपने पढ़ा है कि यहाँ पर द को ज में बदलेंगे, इसको इसमें बदलेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये द आ रहा है तो बनेगा द की जगह यहाँ पर ज आएगा। तो देखिए उज्ज्वल क्या बनेगा, उज्ज्वल, उज्ज्वल, ठीक है। फिर अगला है कस प्लस चित, तो स की जगह स शंकर वाला बनाएंगे तो क्या बनेगा, कश्चित। क्या बनेगा, कश्चित। इस तरह से समझ आ गया आपको। तो ये है आपके हरिष्यते, सच्चित, सार्गिंजय, रामश्च उज्ज्वल, कश्चित, ये श्चुत्व संधि के उदाहरण हैं आपके, ठीक है। इसी तरह से हम आपको आगे पढ़ाते हैं कि आगे क्या है, षटुत्तम संधि। क्या है विद्यार्थियों, षटुत्तम संधि। तो हम षटुत्तम संधि की जो चर्चा है वो हम क्या करेंगे, बाद में करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आपको अच्छी तरह से व्यंजन तैयार करने हैं और व्यंजन तैयार करने के बाद में आप व्यंजन संधि की परिभाषा और फिर श्चुत्व संधि का सूत्र, उसकी परिभाषा और उसको उदाहरण पढ़ें और प्रैक्टिस करें, अभ्यास करें, ठीक है। और लिख लिख के अभ्यास करें, अच्छी तरह से इनको नोट कर सकते हैं। बाद में आपके इन्हीं इन्हीं की पीडीएफ आ जाएगी, आप पीडीएफ से कॉपी में नोट कर सकते हैं। कोई डाउट हो मुझे लाइव जूम क्लास में पूछें, लाइव जूम क्लास में इसी चीज़ का, इसी टॉपिक का रिवीजन करवाया जाएगा। मैंने आपको पहले अपना परिचय दिया और इस टॉपिक को समझाया, आपको समझ आ गया होगा। धन्यवाद।